दोस्तों, अगर आप यूपी टेट 2021 के पेपर में सम्मिलित हुए होंगे तो प्राइमरी के पेपर में पाँच प्रश्नों पर फाइनल आंसर की में स्टार लगा हुआ है। इसके अलावा पाँच अन्य प्रश्न हैं जिसके उत्तर आयोग के द्वारा बदल दिए गए हैं। तो अब कुल 10 ऐसे प्रश्न हो चुके हैं जो कि प्राइमरी लेवल में पूरा रिजल्ट उलटफेर कर सकता है। कहने का मतलब कि पहले अगर आप पहले के आंसर की के हिसाब से अगर उत्तर मिलाए होंगे तो पाँच प्रश्नों के उत्तर बदले गए हैं और पाँच प्रश्न ऐसे हैं जिस पर स्टार लगा हुआ है। कौन-कौन से हैं ये प्रश्न आपको जानना बेहद जरूरी है, ताकि अगर आप बॉर्डर पे थे तो आपके साथ सिचुएशंस, कुछ कंडीशंस आपके अगेंस्ट हो सकती, या फिर अगर आपके एक दो नंबर से रुक रहा था यूपी टेट का रिजल्ट तो आप क्वालिफाई भी हो सकते हैं। ये वीडियो आपके लिए बेहद महत्वपूर्ण होने वाला है, अंत तक बने रहिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज और आप देख रहे हैं career bit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। प्राइमरी लेवल में पहला प्रश्न जिस पर स्टार लगाया गया है आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, एमपीपीआई परीक्षण का उपयोग निम्न में से किसके मापन में किया जाता है? पहले आयोग ने इसका उत्तर ऑप्शन नंबर टू व्यक्तित्व को माना था, लेकिन फाइनल आंसर की में इस प्रश्न पर स्टार लगा दिया गया है। यानी अब इस बात की संभावना है कि इस प्रश्न के सापेक्ष सभी को कॉमन अंक दिया जाएगा। तो प्रश्न संख्या आठ जो कि सीडीपी का था प्राइमरी लेवल में, ये सेट डी के अनुसार मैं बता रहा हूँ, इस पर स्टार लगाया गया है। पहले इसका उत्तर पीएनपी ने व्यक्तित्व यानी ऑप्शन टू को माना था, अब इस पर स्टार है यानी कॉमन अंक दिया जा सकता है। अगला प्रश्न सीडीपी का ही है जिसका उत्तर पीएनपी ने बदल दिया है। प्रश्न संख्या नौ सेट डी के अनुसार पूछा गया था कि अधिगम हेतु निम्न में क्या सर्वाधिक आवश्यक है। पहले पीएनपी ने इसका उत्तर परिपक्वता को माना था पहले आंसर की में, अब इसका उत्तर उन्होंने बदल दिया है। अब इसका उत्तर उन्होंने अभिप्रेरणा को माना है। अगर पहले के वीडियोस में मैंने आप जुड़े होंगे तो मैंने आपको क्लियर बताया था कि जो एनसीईआरटी का प्रूफ है वो अभिप्रेरणा को ही सपोर्ट कर रहा था, और मैंने बताया भी था कि पीएनपी इसका उत्तर बदल देगी। तो इसी के सापेक्ष अब पीएनपी ने सीडीपी के क्वेश्चन नंबर नौ सेट डी के अनुसार जो प्रश्न पूछा गया था उसका उत्तर बदल करके अब अभिप्रेरणा कर दिया गया है। तो अगर आपने पहले परिपक्वता लगाया होगा और उसके सापेक्ष आपने नंबर काउंट कर लिया होगा तो अब आपके एक नंबर कम हो जाएंगे क्योंकि उत्तर बदल करके अब अभिप्रेरणा हो चुका है। अगला प्रश्न भी सीडीपी का है जिसका पीएनपी ने उत्तर बदल दिया है। प्रश्न संख्या दस सेट डी के अनुसार पूछा गया था शैशव काल का समय है। पीएनपी ने पहले इसका उत्तर ऑप्शन नंबर चार को माना था, जन्म से छह वर्ष। हालांकि पहले के वीडियो में मैंने आपको प्रूफ भी दिया था कि एनसीईआरटी इसको जन्म से दो वर्ष मानती है और इसी के सापेक्ष पीएनपी ने अपना उत्तर बदलते हुए इसका उत्तर अब ऑप्शन नंबर एक को कर दिया है, जन्म से दो वर्ष तक। तो अगर आपने पहले ऑप्शन नंबर चार लगाया था और इसका नंबर आपने काउंट किया होगा तो अब आपका एक नंबर कम हो जाएगा। पीएनपी ने इसका उत्तर ऑप्शन नंबर एक जन्म से दो वर्ष को सही माना है।
अगला प्रश्न भी सीडीपी का है जिसका उत्तर पीएनपी ने बदल दिया है। प्रश्न संख्या तेरह सेट डी के अनुसार पूछा गया था, मानसिक उद्वेलन प्रतिमान का प्रयोग निम्न में से किसके शिक्षण हेतु किया जाता है। पहले पीएनपी ने इसका उत्तर ऑप्शन नंबर चार सृजनात्मकता को माना था, लेकिन एनसीईआरटी में इस बात के प्रमाण थे। मैंने आपको वीडियो में भी बताया था कि इसका उत्तर समस्या समाधान हो सकता है और पीएनपी ने भी इसका उत्तर बदल दिया है और समस्या समाधान को ही सही मान लिया है। तो अगर आपने पहले ऑप्शन नंबर चार लगाया होगा और अगर आपने इसका नंबर काउंट किया होगा तो अब आपके एक नंबर कम हो जाएंगे और अगर आपने समस्या समाधान लगाया होगा तो आपके एक नंबर बढ़ सकते हैं। पीएनपी ने अब रिवाइज्ड आंसर की में इसका उत्तर सही माना है ऑप्शन नंबर तीन को। रिवाइज्ड आंसर की में सीडीपी के कुल चार प्रश्नों में छेड़छाड़ किए गए हैं आयोग के द्वारा। एक प्रश्न कॉमन किए गए हैं और तीन प्रश्नों के उत्तर बदल दिए गए हैं। अब बात करेंगे इंग्लिश के। इंग्लिश के प्रश्न संख्या पचहत्तर, ये सभी प्रश्न मैं सेट डी के अनुसार बता रहा हूँ। इसमें पहले पीएनपी ने, आप प्रश्न देख लीजिए, which of the following is an example of metaphor. पहले पीएनपी ने इसका उत्तर ऑप्शन नंबर टू को माना था, he is a big donkey. अब पीएनपी ने इसका उत्तर बदलते हुए इस पर स्टार लगा दिया है, यानी कि अगर आपने कोई भी उत्तर लगाया होगा या फिर नहीं भी लगाया होगा तो आपको एक अंक कॉमन मिल सकता है। इस प्रश्न के लिए स्टार लगाया गया है रिवाइज्ड आंसर की में। अगला प्रश्न भी इंग्लिश का ही है। सेट डी से अठहत्तर नंबर का प्रश्न पूछा गया था, the idiom to ring one's own bell means. इस प्रश्न के लिए पहले पीएनपी ने उत्तर माना था ऑप्शन नंबर एक को, to be one's publicity agent, लेकिन अब पीएनपी ने इस उत्तर को बदल दिया है। पीएनपी ने अब इसके उत्तर को बदलते हुए ऑप्शन नंबर तीन को सही मान लिया है, to indulge in self praise. Option number तीन को पीएनपी ने रिवाइज्ड आंसर की में सही माना है। अगला प्रश्न भी इंग्लिश से ही है। प्रश्न संख्या बयासी सेट डी के अनुसार पूछा गया था, fill in the blank dash of playing the children went home. पहले पीएनपी ने इसका उत्तर ऑप्शन नंबर टू को माना था, बीइंग टायर्ड। अब इस उत्तर को बदलते हुए पीएनपी ने इसका उत्तर ऑप्शन नंबर चार हैविंग टायर्ड को सही माना है। तो बयासी नंबर प्रश्न के लिए अब रिवाइज्ड आंसर की में उत्तर चार को सही मान लिया है पीएनपी ने। अगला प्रश्न भी इंग्लिश से ही है। प्रश्न संख्या चौरासी सेट डी के अनुसार पूछा गया था, who are the earliest known inhabitants of Antarctica. पहले पीएनपी ने इसका उत्तर ऑप्शन नंबर चार यानी डायनासोर को माना था। ये प्रश्न बहुत ज़्यादा विवादित था क्योंकि वर्ष 2017 का जो हूबहू पेपर रिपीट हुआ है उसमें ये पैराग्राफ में प्रश्न पूछा गया था, लेकिन वर्ष 2021 के प्रश्न पत्र में पैराग्राफ नहीं दिया गया था। इस वजह से इस प्रश्न को लेकर के काफ़ी विवाद हुए थे और इसी वजह से पीएनपी ने इसका उत्तर बदलते हुए अब इस प्रश्न पर स्टार लगा दिया है, यानी कि हो सकता है सभी अभ्यर्थियों को इस प्रश्न के सापेक्ष कॉमन नंबर दिया जाए। अगला प्रश्न भी इंग्लिश से ही है। सेट डी से सतासी नंबर का प्रश्न पूछा गया था, choose the correct figure of speech in the following sentence, और आपको वाक्य दिया गया था death lays his icy hand on kings. इस पहले पीएनपी के द्वारा इस प्रश्न का उत्तर ऑप्शन नंबर एक पर्सोनिफिकेशन को सही माना गया था। लेकिन अब रिवाइज्ड आंसर की में पीएनपी ने इस प्रश्न का उत्तर बदलते हुए इस प्रश्न पर स्टार लगा दिया है, यानी सभी अभ्यर्थियों को इस प्रश्न के सापेक्ष कॉमन अंक मिल सकता है। तो ये अंग्रेजी के ऐसे प्रश्न थे जिसका उत्तर पीएनपी ने बदल दिया है या तो स्टार लगा दिया है। इंग्लिश में कुल तीन प्रश्नों पर स्टार लगे हैं, यानी तीन कॉमन अंक मिल सकते हैं और दो प्रश्नों के उत्तर पीएनपी ने बदल दिए हैं अंग्रेजी में। संस्कृत की बात की जाए तो इसमें पीएनपी ने एक प्रश्न के उत्तर में छेड़छाड़ किया है। आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे बहत्तर नंबर के प्रश्न संस्कृत में पूछे गए थे, मैं बाजार जाता हूं का संस्कृत में कर्म वाच्य क्या होगा। पहले पीएनपी ने इसका उत्तर ऑप्शन नंबर एक को माना था, मया आपणम गम्यते, लेकिन इस प्रश्न को के उत्तर को बदलते हुए पीएनपी ने अब इस प्रश्न पर स्टार लगा दिया है रिवाइज्ड आंसर की में, यानी सभी अभ्यर्थियों को जिन्होंने संस्कृत अटेम्प्ट किया होगा एक अंक कॉमन दिया जा सकता है। तो ये थे कुल दस प्रश्न जिसके सापेक्ष पीएनपी ने या तो स्टार लगाया है या तो प्रश्नों के उत्तर को बदल दिया है। एक बार फिर से मैं समराइज कर दे रहा हूं, सीडीपी के एक प्रश्न पर स्टार लगा है यानी कॉमन अंक मिलेगा और तीन प्रश्नों के उत्तर को पीएनपी ने बदला है। इंग्लिश के तीन प्रश्नों पर स्टार लगा है यानी कि कॉमन अंक मिल सकता है और दो प्रश्नों के उत्तर को पीएनपी ने बदल दिया है। संस्कृत के एक प्रश्न पर स्टार स्टार लगा है यानी कि कॉमन अंक मिलेगा और इसके अलावा मैथ, ईवीएस और हिंदी के किसी भी प्रश्न से कोई भी छेड़छाड़ नहीं की गई है। तो पांच अंक जहां एक तरफ अभ्यर्थी को कॉमन मिल सकता है, वहीं पांच प्रश्नों के उत्तर बदलने से ऐसे अभ्यर्थी जो रिवाइज्ड आंसर की में उत्तर से मैच नहीं करेगा उनके पांच अंक कम भी हो सकते हैं, और जिनका पहले मैच नहीं कर रहा था लेकिन अब मैच करेगा तो वो पांच अंक उनके कॉमन और ये भी बढ़ सकते हैं। देखिए, कॉमन मिलने का मतलब ये नहीं है कि आप पहले जितना मिलाए थे उसमें पाँच अंक जुड़ जाएगा। हो सकता है कि आप जो पहले आंसर की मिलान किए होंगे, हो सकता है कि उसमें पीएनपी ने उसको आंसर सही माना था और आपका सही होने की वजह से आपने उसको एक अंक काउंट किया होगा। अब चूंकि स्टार लग गया तो पहले ही भी आपने उस प्रश्न को काउंट किया था और स्टार लग गया तो आप दोबारा आप उसको काउंट नहीं करेंगे। तो इस प्रकार से अगर आपके मन में ये शंका बना हुआ है कि पाँच अंक सबके और ज़्यादा बढ़ जाएंगे जैसे पहले आप मिलाए थे, तो उस तरीके से नहीं होता है। अगर पहले आपने उसका नंबर काउंट कर लिया तो भले ही स्टार लगा है, भले ही कॉमन अंक दिया जा रहा है, तो आप तो उसका नंबर काउंट कर चुके हैं, तो अब आपको नंबर नहीं मिलेगा। तो इस प्रकार से बहुत ज़्यादा उलटफेर होने वाला है रिजल्ट में, क्योंकि दस ऐसे विवादित प्रश्न हैं जिसमें पाँच पर कॉमन अंक और पाँच के उत्तर पीएनपी ने बदल दिए हैं। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।